Hello everyone, welcome to Goldy's Tasteful Kitchen. आज मैं आपको कुछ बातें बताना चाहती हूँ। जब आप Hills पर जाएं, Kasauli जाएं और वहाँ पर Manki Point जाएं तो ये बातों का ज़रूर ध्यान रखें। और ये वास्तव में देखने वाली जगह है। Manki Point के ऊपर हनुमान जी का मंदिर है जो बहुत सुंदर है और ये थोड़ा हाइट पर है, उसमें आपको चढ़कर जाना होता है, तो ज़रूर ये ध्यान रखिए। Kasauli जाना मुझे हर मौसम में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जब भी वहाँ जाती हूँ ना तो कुछ बातें हमेशा मेरे ध्यान में आती हैं कि मुझे आप सबके साथ शेयर करनी चाहिए। सबसे पहले तो Kasauli का Manki Point इतनी सुंदर जगह है कि आप वो वहाँ जाने के बाद, Kasauli जाने के बाद मिस ना करें बिल्कुल भी। जब मैं लास्ट टाइम गई ना तो मैंने एक लेडी को लॉन्ग ड्रेस में Hills के साथ एक छोटे बच्चे के साथ देखा, तो मैंने उनको एनकरेज किया कि नहीं आप चढ़ के जाओ, आप धीरे धीरे जा सकते हो। बट कुछ ही स्टेयर्स चढ़ने के बाद मैंने उनको वापस लौटते हुए देखा, क्योंकि वो Hills में और उस ड्रेस के साथ वो नहीं चढ़ पा रही थी। तो सबसे पहली बात तो ये है कि जब भी आप Hills पे जाएं और आपको चलने का मौका मिले तो आप ज़रूर स्पोर्ट्स शूज़ पहनें, कंफर्टेबल शूज़ हों, ताकि आप फिसल कर गिरें ना, आपके पैरों में दर्द ना हो, तो ये ज़रूर ध्यान रखें। दूसरे, कोई साड़ी या लॉन्ग ड्रेस, इस टाइप की ड्रेस ना पहने। ऐसी ड्रेस पहने या तो आपकी जीन्स हो या आपकी लेगिंग हो जो आपके पैरों में ना उलझे और आपको ईजी रहे, है ना, कंफर्टेबल ड्रेस हो, आप गिरे ना वो पहन के, यानी स्पोर्ट्स शू और ड्रेस। अब आते हैं टाइमिंग्स पर, क्योंकि यहाँ ये एयरफोर्स कंटोनमेंट एरिया है, मिलिट्री के अंडर में है, तो यहाँ के टाइमिंग्स फिक्स हैं, यानी टेन टू फोर। मॉर्निंग में टेन ओ क्लॉक खुल जाता है और फोर इवनिंग में क्लोज हो जाता है। तो हमें ये बहुत ध्यान रखना है। अगर आप थ्री थर्टी पर भाग कर जा रहे हैं तो आप उसको विजिट नहीं कर सकते। तो सबसे पहले टाइमिंग्स का ध्यान रखें, और अगर आप मॉर्निंग में टाइम पर पहुंचते हैं ना तो बहुत अच्छे से उस प्लेस को एंजॉय कर सकते हैं। थोड़ा बहुत चेंज मौसम के हिसाब से टाइमिंग्स में होता है, तो वो आप जाने से पहले चेक कर सकते हैं। मिलिट्री एरिया होने के कारण कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं कि आप मोबाइल फ़ोन, कैमरा एटसेट्रा अपने साथ नहीं ले जा सकते, तो वहाँ पर ही एक काउंटर पर लॉकर्स हैं, वहाँ आपके ये मोबाइल वगैरह सेफ़ हैं, आप वहाँ जमा कर सकते हैं। सिक्योरिटी चेक होने के बाद वो आपको एक टोकन देते हैं, पर आपको अपना एक आईडी प्रूफ ले जाना बहुत ज़रूरी है। अगर आप ग्रुप में हैं तो किसी एक आदमी का चल सकता है, अदरवाइज़ आप अपना आईडी प्रूफ अपने साथ रखिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि Manki Point से तीन चार किलोमीटर पहले आप अगर अपनी कार से जा रहे हैं, पार्किंग एरिया है, वहाँ पर आपको रोक दिया जाता है। वहाँ से या तो आप पैदल जा सकते हैं या फिर टैक्सी से जाते हैं। जो टैक्सी वहाँ से लेके जाती है वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आना जाना करती है, यानी आप तीन से चार आदमी बैठ सकते हैं और फाइव हंड्रेड रुपीज़ वो लोग चार्ज करेंगे।
और आप जिस टैक्सी से जा रहे हैं उस ड्राइवर का फ़ोन नंबर ले लें Manki Point जाते समय, और जब आप वापस आएँ तो ड्राइवर को फ़ोन कर दें, वो आपको पिकअप कर लेगा। आप अगर पाँच किलोमीटर पैदल चलकर जाएंगे और ऊपर तो आपके लिए ऊपर चढ़ना मुश्किल हो जाएगा, तो मैं सजेस्ट करूंगी कि आप टैक्सी लें और टैक्सी से जाएं और वहाँ का व्यू एंजॉय करें। एक तरह से तो ये बहुत अच्छा है कि आप मोबाइल फ़ोन नहीं ले जाते हैं, कैमरा नहीं ले जाते हैं, तो आप उस व्यू को बहुत अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि ऊपर से इतना सुंदर व्यू है, एक तरफ आपको पूरा चंडीगढ़ दिखता है, Hills व्यू है, तो आप उसको एंजॉय कीजिए, ना कि फ़ोटोग्राफी कीजिए। और आप खाने पीने का सामान साथ नहीं ले जा सकते, आते समय प्रसाद भी आपकी पॉकेट में नहीं होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर इतने सारे बंदर हैं ना कि वो आपसे झपट झपट लेंगे, खींच लेंगे और आप डर जाएंगे। आप बहुत ओवर ईटिंग करके ऊपर ना चढ़ें, क्योंकि वो सांस चढ़ता है। आप ऊपर हल्का ब्रेकफास्ट लेके जाइए और खाने के लिए वहाँ पर है, आप मंदिर के पास एक कैफेटेरिया है जिसमें चाय और समोसा, पकौड़े, मैगी, कोल्ड ड्रिंक्स सब कुछ मिलता है। आप वहाँ से ले सकते हैं, वहाँ खा सकते हैं बैठ के, अपने हाथ में मत लेकर आइए। और हाँ, एक बात मैं यहाँ बता दूँ, क्योंकि हमारे मोबाइल फ़ोन नीचे जमा हो जाते हैं तो पेटीएम यानी कोई भी यूपीआई पेमेंट नहीं चलता है, तो आपको कैश ले जाना बहुत ज़रूरी है। वहाँ पर कैश ही चलेगा, तो आप अपने पॉकेट में कैश ज़रूर रखिए। बाकी ये ट्रिप बहुत अच्छे से एंजॉय करिए। अगर कुछ छूट जाता है तो मैं आपको नीचे फिर से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ बातें लिख दूंगी, और अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट्स के ज़रिए मुझसे पूछ सकते हैं। बाकी ये बहुत सुंदर जगह है, एक बार तो जाना बनता है, तो ज़रूर जाइएगा। Thank you so much for watching my videos.